गाइज इंडिया का ये हजार साल पुराना मंदिर किसी आठ में अजूबे से कम नहीं है जिहां गाइज महाराष्ट औरंगाबाद से 30 किलोमेटर दूरी पर मुझूद इस मंदिर को केलाष मंदिर के नाम से जाना जाता है इसे राष्ट कूट वंच के राजाओं ने बेहदी नयाब तरीके से बनवाया था क्योंकि इसे बनाने के लिए पत्थरों को नहीं जोडा गया बलकि पूरी की पूरी एक चटान काट कर उसे एक मंदिर का धाचा दिया गया था जिसमें से करीबन दो लाख टन पत्थर बाहर निकाले गए थे लेकिन हैरानी की बात यह है कि आज तक इन पत्थरों का कोई अता पता नहीं है दूसरी तरफ इस मंदिर में हिंदू धर्म से जुड़ी कई मूर्तियां उकेरी गई है जिसमें एक तरफ महा भारत से जुड़ी मूर्तियां हैं तो वहीं दूसरी तरफ रमायन से जुड़े अदबुद साक्ष हैं गाईज कुल मिलाकर ये मंदिर किसी आठमें अजूबे से कम नहीं है वैसे आपके इसाब से क्या इस नयाब मंदिर की कारीगरी को देखते हुवे इस आठमा अजूबा घोशित कर देना चाहिए कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे अमेजिंग वीडियो के लिए एटू मोटिवेशन इनको सब्स्राइब करना मत बूलेगा दरसल इस कुत्ते के जरम दिन पर 300 लोगों को दावत दी गई और वो भी बकाइदा इन्विटेशन कार्ट दे कर महीं पार्टी के दौरान इस कुत्ते को 4500 रुपे का सूट भी पहनाया गया था इतना ही नहीं जरम दिन पर इस कुत्ते को 300 की चैन गिफ्ट में मिली है और पार्टी में आए महमानों ने दावत खाने के बाद डीजे पर खूब डांस भी किया और अब इस कुत्ते के जरम दिन की पार्टी का वीडियो सोचल मीडिया पे वारल हो रहा है वैसे गाईज क्या आप भी इस क्लिप को देखने के बाद आप से जादा इस कुत्ते को लखी मान रहे हैं कुमेंट सेक्शन में जरू लिखेगा और ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए एटू मोटिवेशन चानल को सब्सक्राइब जरू कर लीजेगा